Hello guys, welcome to my channel MINFINITY. IBPS PO mains का एग्ज़ाम ओवर हो गया है एंड होपफुली आप सभी का एग्ज़ाम अच्छा गया हो। तो इस वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली क्वेश्चंस नहीं बताऊंगी कि मेंस में कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं, क्योंकि अभी इस टाइम पे, अ, क्वेश्चंस जान के हम कुछ कर नहीं लेंगे। तो इस वीडियो में मैं आप सबकी थोड़ी सी टेंशन कम करने की ट्राई करूँगी। आपको बताऊँगी कि लास्ट ईयर से इस साल का लेवल कितना अप गया है, कितना डाउन गया है सेक्शन वाइज। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगी मेरे लास्ट ईयर कितने अटैम्प्ट रहे थे और मेरे कितने मार्क्स आए थे, जिससे कि आपको थोड़ा सा रिलैक्स्ड फील हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सेक्शन आता है रीजनिंग का। तो रीजनिंग की बात करते हैं तो रीजनिंग अब की बार बहुत मुश्किल आई है। कोई भी मिसलेनियस क्वेश्चंस नहीं दिखे हैं, सा-, सारे पजल्स ही आ रखे थे और ब्लड रिलेशन आया था वो इजी था, लेकिन उसके अलावा सारे पजल्स बहुत डिफ़िकल्ट थे। और अगर हम लास्ट ईयर की देखें तो लास्ट ईयर में भी रीजनिंग बहुत मुश्किल आई थी। स्टूडेंट्स को लास्ट ईयर की जो रीजनिंग थी वो इतनी मुश्किल नहीं लगी थी, लेकिन मेरे हिसाब से जो रीजनिंग थी लास्ट ईयर में मिसलेनियस क्वेश्चंस आए थे यस, लेकिन उसके अलावा जो पजल्स थे वो बहुत मुश्किल थे, सॉल्व करना बहुत मुश्किल था, टाइम कंज्यूमिंग थे। जैसा अब की बार आया है, अब की बार भी पजल्स बहुत मुश्किल आए हैं, टाइम कंज्यूमिंग आए हैं, ट्रिकी आए हैं पजल्स जो पिछली बार भी आए थे। तो अगर हम बात करते हैं पिछले साल इस साल के कंपैरिजन की, तो अब की बार हाँ मिसलेनियस क्वेश्चन नहीं आए हैं जो पिछली बार आए थे, तो उस चीज़ का फ़र्क हो जाता है। अदरवाइज़ मैं बोलूँगी रीजनिंग, अ, दोनों लास्ट ईयर इस साल की ऑलमोस्ट सेम थी। सेक्शन आता है जीए, तो जीए का आप सभी को पता है कि करंट अफेयर के बेसिस पे होता है। जितने ज़्यादा मंथ्स के आप करंट अफेयर करके जाते हो, जितने अच्छे से करके जाते हो, उतना सही रहता है। बाकी लास्ट ईयर और अब की बार जीए का सेक्शन ऑलमोस्ट सेम था। नेक्स्ट आता है इंग्लिश का, तो इंग्लिश का भी ऑलमोस्ट सेम देखने को मिला, सेम टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिले, और ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। पिछली बार भी इंग्लिश में थर्टी, थर्टी टू इतने अटैम्प्ट रहे थे स्टूडेंट्स के, अब की बार भी इतने अटैम्प्ट कर कर आए हैं। लेकिन जो इंग्लिश में मेन होता है वो होता है एक्यूरेसी, ठीक है। तुम अटैम्प्ट चाहे कितने मर्जी कर दो, लेकिन तुम्हारी एक्यूरेसी, अ, अच्छी होनी चाहिए, तभी तुम्हारी इंग्लिश में मार्क्स अच्छे आएंगे। अदरवाइज़ तुम सारे ही क्वेश्चन अटैम्प्ट कर दोगे और तुम्हारी एक्यूरेसी अच्छी नहीं होगी तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब नेक्स्ट सेक्शन आता है डीआई का। तो डीआई का जो लास्ट ईयर का पेपर था वो एक्सट्रीमली डिफ़िकल्ट था। अ, हमें जो सेक्शनल कट ऑफ थी वो भी बहुत कम देखने को मिली थी, लेकिन अब की बार जो, अ, क्वांट का सेक्शन आया है वो थोड़ा इजी आया है, अ, थोड़ी इजी टाइप के क्वेश्चंस आए हैं। तो अब की बार स्टूडेंट्स ने ज़्यादा अटैम्प्ट करे हैं तो हमें सेक्शनल कट ऑफ भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। पिछली बार जहां स्टूडेंट्स ने चार से पाँच क्वेश्चन ही अटैम्प्ट कर पाए थे एवरेज, अब की बार काफ़ी अच्छा अटैम्प्ट करके रहे हैं।
और गाइज़ मैं एक बात बता दूं, जो रीजनिंग और डीआई होता है, रीजनिंग और मैथ का सेक्शन होता है, वो हर साल इसी तरीके से रहता है कि कभी रीजनिंग मुश्किल आ गया, कभी मैथ मुश्किल आ गया। तो उनके जो एवरेज अटैम्प्ट्स रहते हैं वो दोनों को मिला के आ, मतलब कि पंद्रह से बीस अटैम्प्ट्स ही रहते हैं स्टूडेंट्स के। लेकिन जैसे पिछली बार जो था कि क्वांट मुश्किल आया था तो क्वांट में तीन से चार पाँच इतने अटैम्प्ट्स रहे थे स्टूडेंट्स के। लेकिन अब की बार रीजनिंग मुश्किल आया है, लेकिन रीजनिंग में अटैम्प्ट्स दस, बारह, पंद्रह इतने अटैम्प्ट्स रहे हैं स्टूडेंट्स के, ठीक है। तो अगर हम लास्ट ईयर से और इस साल से ओवरऑल पेपर का कंपैरिजन करें तो अब की बार पेपर लास्ट ईयर से ईजी आया था, क्योंकि क्वांट जब मुश्किल आता है तो हम बहुत कम क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हैं, लेकिन जब रीजनिंग मुश्किल आता है तो हम थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हैं एज़ कंपेयर टू क्वांट। तो अब के बार पेपर लास्ट ईयर से थोड़ा सा ईजी रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब जो सारा खेल रहता है वो रहता है डिस्क्रिप्टिव पेपर का, कि डिस्क्रिप्टिव पेपर तुम्हारा कैसा गया है, तुम्हें कितने मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि किसी भी स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि डिस्क्रिप्टिव पेपर में उनको कितने मार्क्स मिल सकते हैं, कितने आ सकते हैं, क्योंकि बाकी सब में तो हम एक आइडिया लगा लेते हैं कि हाँ इतने परसेंट एक्यूरेसी रहेगी, इतने क्वेश्चन मेरे गलत रहेंगे, इतने ठीक रहेंगे, पर डिस्क्रिप्टिव पेपर का कोई नहीं बता सकता कि, कि कितने मार्क्स मिलेंगे। इसलिए अगर आपके अटेम्प्ट्स कम रहे हैं तो इस चीज़ पे भी निराश मत होना, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव पेपर के भी मार्क्स काउंट होते हैं। तो अगर आपके रीजनिंग और क्वांट में कम होते भी हैं तो डिस्क्रिप्टिव पेपर में वहाँ पर आपके अच्छे मार्क्स होकर कट ऑफ क्लियर हो सकती है। जैसे कि मैं अपना केस लेती हूँ, लास्ट ईयर मेरे आ, मैंने मैथ में सिर्फ सात क्वेश्चन अटैम्प्ट कर कर आई थी और रीजनिंग में अराउंड फोर्टीन क्वेश्चन अटैम्प्ट कर कर आई थी, जिसमें कि ये बोला जा रहा था कि रीजनिंग लास्ट ईयर की इजी आई है, लेकिन फिर भी मैं फोर्टीन से फिफ्टीन आई थिंक इतने अटैम्प्ट कर कर आई थी। और जो मेरा स्कोर कार्ड है वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, आप देख सकते हो मेरे दोनों सेक्शन में कितने कम मार्क्स रहे हैं, रीजनिंग में भी और क्वांट में भी, जबकि लास्ट ईयर की रीजनिंग तो स्टूडेंट इजी बोल रहे थे, लेकिन फिर भी मेरे बहुत कम मार्क्स रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि इसमें मेरा जो मेंस क्लियर हुआ था वो डिस्क्रिप्टिव पेपर की वजह से हुआ था और इंग्लिश की वजह से हुआ था, जो मुझे इंग्लिश का नहीं पता था कि कितनी एक्यूरेसी मेरी रह सकती है। आ, मुझे भी जब रिज़ल्ट आया तभी पता लगा, उससे पहले मुझे बिल्कुल भी चांसेस नहीं लग रहे थे कि मेरा क्लियर होगा। तो गाइज़ इससे आप ये देख सकते हो कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके कम अटैम्प्ट रह गए हैं रीजनिंग में, क्वांट में या किसी में आपके कम अटैम्प्ट रह गए हैं तो पहले ही आप रेस से बाहर हो, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव पेपर का भी काउंट होता है। तो गाइज़ आप अपने section wise attempt comment box में शेयर कीजिए ताकि मैं कट ऑफ बना सकूं और एक्यूरेटली आपको बता सकूं कि कितनी कट ऑफ जा सकती है, जिससे कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिले। मैं डिस्क्रिप्टिव पेपर को मिला के ही कट ऑफ बताऊंगी और डिस्क्रिप्टिव पेपर में मैं इतने मार्क्स सभी के मान के चलूँगी, जैसे एक एवरेज मार्क्स होते हैं, वो अगर एक स्टूडेंट अपना मतलब इतना वर्ड लिमिट कर कर आया है जितना होता है तो उसको एवरेज मार्क्स मिलते ही हैं सभी स्टूडेंट्स को, तो मैं उसको ऐड करके आपको कट ऑफ बताऊंगी। सो गाइस प्लीज़ अपने अटैम्प्ट्स कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए कि रिज़ल्ट जो मेंस का होता है वो बहुत लेट आता है और इंटरव्यू और रिज़ल्ट में ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, तो इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आप जितने ज़्यादा बताएंगे कि आपके कितने अटैम्प्ट्स रहे हैं, कितने परसेंट एक्यूरेसी रही है, उतनी ज़्यादा एक्यूरेट मैं कट ऑफ बता पाऊँगी, जिससे कि आप अपनी आगे की तैयारी कंटिन्यू कर सकते हैं। सो गाइज़ वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.